हेलो स्टुडेंट्स, वेल्कम टू e-Learning प्लाटफॉर्म बाय अटोमोबायल इंजिनेरिंग डिपार्मेंट माईसल्फ प्रोफेसर के जी घर्षा सी आनी मी तुमाला यालेक चला जो सब्जेक्ट सी को ना रहे तर आपन चाप्टर नंबर फिप्ट बगदो तो रिनेवल एनर्जी एंड इन्वार्मेंट आणि यहाँ चाप्टर नंबर फिप्ट चा वीडियो चा पार्ट नंबर टू आसना रहे यहाँ लेक्चर मदे आपन जे टॉपिक्स कवर करना है ते कुटलियाद बगादर फर्स्ट न आसना रहे टाइडल एनर्जी मंचे जा समुद्र चा लाटा आसना रहे ओशन एनर्जी आसना रहे चा यूज करून कशी एनर्जी जनरेट के लिजाना रहे ते आपन यूआ रहे यूज कवर करना रहे तर टाइडल एनर्जी के भाउशन एनर्जी बिला टायाल निरजी बिकाख आपक भेटन फोर्स ऑप एन्टरेक्शन ओप मून there is a high tide and low tides which is useful for raise and lower the level of sea water due to the gravitational force of attraction of the moon आपन study के लेला है मंजे काई भरते और अनी OOT तेचा मुड़का होते तर समुद्रा चा पाणी जासना रहते आत अनी भायर होते तर तेचा यूज करून काई करू शोकतो आपन energy develop करू शोकतो to utilize tidal energy area where tidal height of water level is above 5 meter there is a need of a heavy construction of a dam in which turbine and generator unit is installed which is useful to generate the electricity here ocean tide contains large amount of potential energy तर भागा आता tidal energy मदे काई के लाते तर समुद्रा चे एते एक डैम बान लाते तर ते डैम मदे काई आशना रहे पावर होस आशना रहे मजे काई आशना रहे turbine आनी generator unit आशना रहे इता ही C ची लेवल आशना रहे आनी हे आशना रहे tidal basing तर आता C ची लेवल इता जर्बा गितली तुमी फर्स्ट पिगर मदे तर ही जासा आनी tidal basing ची water ची लेवल कमे आशना रहे तर या मुण इत्वन काई के लादा C लेवल पसंद पाणनी कुट सोडला जाता तर या पावर हास मदी सोडला जाता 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 पावर हास मद सी मधी सोडले जाना है मझे दोनी वेला का होना रहा है अपला है इता एनर्जी डेवलोप होना रहा है इता टार्बाइन रोटेट होना रहा है इता टार्बाइन रोटेट होना रहा है ते वेगा डारेक्शन रोटेट होना रहा है इता फॉर एक्जांपल क्लॉक्वाज हो रहा है फोक्त फोरग आसाना रहे पंदो नीवड़ी का होना है थी त मुटी ड्येवलोप के लिए टूलाप रहे अशा पर करहा है टाइडल एनेरजी पावर्प्लेंड वॉर्क हो तो प्रकार सा पोलुशन का क्रेट करत नहीं नेक्स का है पावर जन्रेशन इस डूरिंग बोथ हाई टाइड और लो टाइड इस पॉसिबल मंझे का आसना रहा है दोनी वेल आपन आपन पावर जन्रेट कर शकता हाथ यह इंपोर्टन एडवांटेज है नेक्स डिस अडवांटेज का बगाँ अवेलिबिलिटी ओपावर साइट इस भेरी इंपोर्टन एड डिफिकल टास्क मंझे का आसना रहा है जिता आपलेला डैम बांदाएच है थी साइड चूज करना हाई डिफिकल टास्क है नेक्स अगे कॉस्ट ऑपा गंट्रक्शन ऑपा डैम इस हाई मंझे जिता अपलेला डैम बांदाएच है थी साइच कंस्ट्रक्शन कॉस्ट इनिशल का आसना रहा है हाँ है, next आए, power generation is varies from tide to time due to the variation of a tide, obviously मंजे का आसना रहा है, ज़ा सम्दरवाचा लाट्टा चा intensity वर का आसना रहा है, power generation depend आसना रहा है, next आए, chances to carry mud and loose material by sea water, so there is a chances to blockage in turbine and generator unit, मंजे का आसना रहा है, turbine unit वगरे blockage होना चांसे जासा है, ते आमोग तेचा maintenance करना गर जेचा आसना आए, growing need of the world, मंजे का आसना रहा है, हाँ थोड़ा कमी intensity चा यूज केला जाना रहा, power plant आहे, next one आहे, biomass energy, it is a renewable source of energy, the main source is a sun, here in the photosynthesis process, solar energy stored in the form of a chemical energy, in this sun's energy converts CO2 and water into the organic matter, which is nothing but a biomass, तर biomass मंजे का आसना रहा है, जे आपला माराटी सांगाचे जाहला तर शेन वगरे असल के हो, कुझ लेला पाला पाला वगरे असल तेचा पस उन्ही एनर्जी डेवलप केल जाती, निहेचा मदे जी कुझ नेशी वगरे तेची प्रोसे आसना रहा है, तर solar energy आसना there are three form of biomass, तर biomass ये पन तीन form आसना रहा है traditional solid mass, तेचा मदे काया बगा, biomass in is traditional solid mass, like wood and agricultural residue is used directly for burning purpose to obtain the heat and energy, मंजे काया शना रहा है wood असल के वा agricultural waste असल के रेसिडिय आसल, ते आपन directly burn करूँं, heat के वा energy तेची जन्दरेट करू शकतो, नेक्स फेकंड वन है लिक्वीड फॉर्म आप बायो मास ते चाहे मा देका है इट इसने रोट रिखेशनल फॉर्म अप लिक्वीड फ्यूवल इन्दिस बाइोमास is converted into the ethanol and methanol and used in the IC engine as a fuel फ्रमेंटेड बाइोमास ते चाम अधे कास नारा बाया fermentation process of biomass, बायोगास is produced and used as a fuel मन्झे कास नारा बायोगास जे plant अपन भखतो, ते बायोगास plant राशा प्रकर करें बायोमास एनरजी परत काया होचकते तीन फर्म मदी इतर डिवाइड के लिए लिया है एडवांटेजेस ऑप बायोमास एनजी का याद बगातर फर्स्ट हुना है रॉव मट्रेल उजड़ाइज काउड डंग इस एज़ी ले अवेलेबल इन विलेज रूलर एरेया अट फ्री अप कोस्ट जी कहा आसना रहे ते इजी ले अपने ले अवेलेबल होना रहे नेक्स्ट है इजी टू अपरेट एन हविंग लेस मेंटेनस मझे यह चा प्रकार एका आसना रहे मेंटेनस एकदम फारस कम्या आसना रहे नो एडिशनल सीओ टू इमिशन टू इन्वार्मेंट मधे होना ते आम पोलुशन फार क इस एवेलेबल शेक नेक्स थाओ पोर प्रोदूसिंग ग्यास इस टेक्स मोर टाइम ग्याइबलला जास सभी ठेवा लागना राये तसह तेमोन तेचए सटी थाम लागना रहे यह अपनेल लाये नेक्स थाओ इनिशन इन्वेस्मेंट इस रिकोर अरे कंस्ट्रक्शन अब इनर्जी जियो तर्मल एनर्जी इस दे एनर्जी विच इस प्रेजेट इनर्ज इनर्षेल मन्ज़ा पृत्वी चा आज इनर्षेल आसना राए तेचा मद जी एनर्जी आसना रहाए तेचा यूज कुरना आपन पावर जन्रेरेट कर शुकतू for the location of a geothermal plant such that the geothermal field is available in short depth साइट सिलेक्शन इज भेरी इंपोर्टेंट डिफिकल्ट टास्क इन दिस प्लैंड मझे कुटलेट ही का निया प्लेला हाँ पावर प्लैंड उबा कराइचा तेजी साइट चूज कर नहीं सगयाँ इंपोर्टन टास्क है तरह इता फिगर मदे तुम्हालाई जियो थर्माल प्रत्वी चा अंडर्ग्राउंड मदे है का असना रहा है लार्ज अंडर्ग्राउंड स्टीम स्टोरेज के लिए अंडर्ग्राउंड मदे जी स्टीम काई के लिए जाना रहा है या स्टोरेज ग्राउंड मदे स्टोर के लिए जाना रहा है तेचानन तरही स्टीम काई के विम Kiss is honey the judgeachi visual चर्प जाया दीटस्टोर के लिएा या स्टिम ड्रम मदे ड्रायाईस ड्रायी स्ट्रिम स्ट्रैम के लुँसट जा आना रहा तीक ड्रायेट के लिए टीक टार्बाइन वो डायेट के ला राते लिए मुझ घोरो ना राisiej यास ठांच बगेरे बसोल आसना रहा थे आमळो एलेक्टरिसिटी का होना राए जंद्रेड ओना रहा और जी आसना रहा थी स्टीम परत कंडेंसर मदे सोडली जन फूड़ों का होना थे छा फूड़ वाटर त्यार ओना रहा थे राशा प्रकारे हाँ जियो थर्मल पावर प्लैंट जास नेक्स्ट हाए इट आप फोल्यूशन प्री नो-C-o2 एमिशन होना ने मझे पोल्यूशन प्री आसना रहा है नेक्स्ट क्लीन एन चीप एनर्जी स्ट्स मंझे का है डारेक्टल अपलेला और सरफेस मुदुन एवेलेबल उसक्तते मझे चीपर एनर्जी आसना रहा है और इजी ली अवेलेबल इन नेचर, इजी ली अवेलेबल आसना रहे, डिस अडवांटेज कायात बगा, साइट सिलेक्शन इस भेरी इंपोर्टन और डिफिकल टास्ट, मंझे जियो थेर्मल पावर प्लेंट साथी साइट सिलेक्शन करना, सगयात महत्वाचा टास्क आसना रहे, अनि नेक्स्ट आहे, एडवांसर टेक्नोलोजी रिक्वाएट टू कंस्ट्रक्ट अन अपरेट प्लांट, इस एक्जांपल पावर प्लेंट इन न्यूजेल्ड, मंझे का आसना रहे, जी अर्च सर्पेस मुदून आपन जी एनर्जी डेवलोप करना, तेचा सथी जो पावर प्लेंट आपलेला तयार करा लागना, तेचा सथी आपलेला एडवांसर टेक्नोलोजी मशिनरी भी और वोगेरे यूज करा लागना, हेति चिका आसनार एथ्तर डिसाडवांटिज आसनार